ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
कितनी अच्छी है कि माइनॉरिटी कब तक चुप रहेगी। आपने कश्मीर किया, आज तक शांति नहीं आई। आप बोल रहे हैं शांति आ गई, शांति आई नहीं। वहां के नेताओं को अभी तक गिरफ्तार किया हुआ है, वाईफाई अभी तक शुरू हुआ नहीं हुआ, कब हुआ, कल हुआ, क्या तमाशा है। पूरे चाइना में तो कोरोना वायरस पे कुछ डिस्ट्रिक्ट सील किए हुए हैं। आपने तो पॉलिटिकली पूरा कश्मीर को और खासकर श्रीनगर को, वैली को तो आपने सील कर दिया, बिल्कुल ऐसा कर दिया, दुनिया में आवाज उठ रही है। आप यूरोपियन यूनियन के लोगों को बुलाते हैं यहाँ पे, उनको दामाद की तरह लाके दिखाते हैं यहाँ पे, और आप उन्हीं लोगों को ले जाते हैं जो आपके गीत गा सकें, और सेलेक्टेड जगह पे दिखा रहे हैं उनको, पूरा कश्मीर घूमने नहीं दे रहे हैं श्रीनगर। उसके बाद भी बात फैल जाती है। जब पता चलता है कोई टूरिस्ट नहीं जा रहा है, पता चलता है जो टूरिस्ट जा रहे हैं उनको बाहर निकलने नहीं दिया जा रहा है। यशवंत सिन्हा जी ऐसा इतना बड़ा व्यक्तित्व, ये अपनी टीम के साथ जाते हैं, सिविल सोसाइटी के साथ, तो पहले तो इनको एक बार एयरपोर्ट से निकलने नहीं दिया जाता है, दूसरी बार इनको वा-, वहां वापस कर दिया जाता है, एक बार इनको कहा जाता है आइए आइए सर जरूर आइए, होटल में ले जाते हैं, कहता सर होटल से ही जो देखना है देख लीजिए, होटल से बाहर निकलना मना है, प्रतिबंध लगा के। आज उसी यूरोपियन यूनियन का आपने पढ़ा होगा अखबारों में, कश्मीर के मामले में और सीएए के मामले में भी, नागरिकता कानून के मामले में 750 से ज्यादा एमपीज हैं यूरोपियन यूनियन के, उसमें से छह सौ इक्यावन ने कहा है, हालांकि भारत का आंतरिक मामला है, मैं उसका बहुत समर्थन नहीं करता हूं, मैं भी नहीं करता हूं कि भारत का आंतरिक मामला, लेकिन वो दर्द छलक गया और छह सौ इक्यावन लोगों ने कहा है 750 से ज्यादा में कि जो भारत में हो रहा गलत हो रहा है, हम उसकी निंदा करते हैं, हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। बात दुनिया भर में फैल गई है। अभी आपने देखा होगा परसों बिलियनर सोरस डावोस के इकोनॉमिक फोरम में कहा उसने कि हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी को बहुत खतरा है, हिंदुस्तान में बहुत ज्यादती हो रही है, धर्म के आधार पे बांटा जा रहा है, लोग एक दूसरे को शक की दृष्टि से देख रहे हैं, लोग खुश नहीं हैं। और डेमोक्रेसी की बात की तो एक दो बातें और बता दूं आपको, क्योंकि आप लोग युवा पीढ़ी के ज्यादा लोग हैं तो आपको ज्यादा समझना बहुत जरूरी है। अभी अभी थोड़े दिन पहले आया था ग्लोबल हंगर इंडेक्स, दुनिया में सबसे ज्यादा भूखमरी का जो पैमाना है, भूख है या भूखमरी का ग्लोबल इंडेक्स, कितना सुन के आपको ताज्जुब होगा जिन्हें नहीं पता होगा कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हिंदुस्तान का 130 या 125 या 150 देशों का आंकलन हुआ, उसमें 90 से नीचे स्थान है हिंदुस्तान का। इतनी भूखमरी, इतनी गरीबी है यहां पे, बेरोजगारी। और पाकिस्तान भी हमसे ऊपर है, पाकिस्तान हमारे से ऊपर है, करीब 80 के करीब, 70-80 के बीच में है। बांग्लादेश हमसे बहुत अच्छा है, 60-65 के बीच में है। हिंदुस्तान 90 से नीचे। कितने शर्म की बात है या कितने दर्द की बात है। और अभी डेमोक्रेसी का मामला, डेमोक्रेसी के मामले में इंडेक्स में आया है, दुनिया का पैमाना जो हम शान से कहते थे कि दुनिया के सबसे पुरानी या दुनिया के सबसे बड़ी डेमोक्रेसी हमारे पास है, हम लोग तो लोकतंत्र पे ही जीते हैं, लोकतंत्र ही हमारा आधार है। कितना बढ़िया से पावर शिफ्टिंग होता है, एक जाता है दूसरे आता है, उसमें लोकतंत्र वाले में ईवीएम मशीन का जिक्र नहीं है। ईवीएम मशीन, अब तो इलेक्शन भी ईवीएम मशीन के सहारे हो रहे हैं, बहुत लोग देख ही रहे हैं, आपको सुन के ये भी ताज्जुब होगा। सुप्रीम कोर्ट में पांच सौ सैंतालीस अड़तालीस सीटों जो जी, सो जीती गई हैं, उसमें से तीन सौ सैंतालीस या 350 के करीब ये ईवीएम मशीन का या मैल फंक्शनिंग का या आप जो कहते हैं डिस्क्रिपेंसीज, 10% से लेके 50% तक का डिस्क्रिपेंसीज पाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट करके सुप्रीम कोर्ट ने उस पे इलेक्शन कमीशन को नोटिस भेजा है कि आप इसका जवाब दें, इसी महीने आना चाहिए उसको। अब क्या होगा सुप्रीम कोर्ट के बाद की बात बताए जा रहा हूं आप लोगों को कि कैसे कैसे हम कहां से कहां जा रहे हैं, जरा गौर कीजिएगा। डेमोक्रेसी के जिसमें हिंदुस्तान को हमेशा नाज रहा है और नाज होना भी चाहिए, हिंदुस्तान का नंबर आज इक्यावन हो चुका है। 10 में नहीं है, 20 में नहीं है, 50, 30 में नहीं है, 50 में नहीं है, स्लिप करते हुए इक्यावन में आ गई। ये डेमोक्रेसी है हमारी, इसकी बात कर रहे हैं। और उसके बाद one man show and two man army, अपने अहंकार अपने दम के आधार पे जो चाहे कर देंगे। बिल कोई भी पास कराने, जनशक्ति उनके पास है नहीं अब, अब तो सिर्फ धन शक्ति है और धन शक्ति के आधार पे काम किए जा रहे हैं। आखिर कब तक, जो मैं कह रहा था माइनॉरिटीज के बारे में बोलते, कब तक वो चुप रहेंगे? चुप तो रहे वो, नोटबंदी पे चुप रहे, वही बहुत सफर किए, गरीब लोग बहुत सफर किए। अब उसके बाद आप 370 पे चुप रहे, राम मंदिर पे चुप रहे, लोग कह रहे हैं सब चाहे चुप। अब ये कर दिया कि उनको खतरा पैदा कर दिया, और उनको ही खतरा नहीं पैदा किया है, आपने सबसे ज्यादा खतरा पैदा कर दिया है, शायद उनसे भी ज्यादा अपने गरीब परिवार पे, अपने दलितों पे, अपने पिछड़ी जाति के जिन्हें आप लोग कहते हैं, इन लोगों पे। जरा सोचिए जो बिहार से है कि उत्तर प्रदेश से है, ये कहीं बाढ़ आ गई, कहीं भूकंप आ गया, कहीं जलजला आ गया, और डॉक्यूमेंट्स कहां से ढूंढेगा? ये अपने पिताजी और दादाजी का डॉक्यूमेंट तो ला नहीं सकते हैं। आप में से कितनों के पास होगा जो पिताजी का और माताजी का डॉक्यूमेंट होगा? अपना ही नहीं मिलेगा अभी, कई साल पहले का। हाँ हाँ प्रणाम। तो ये अपना ही नहीं मिलेगा इनको। अब ये डॉक्यूमेंट्स की बातें हो रही हैं, आप उनको दूर करने की बात कर रहे हो, आप डरा रहे हो उनको। इस तरह से जो छात्रों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, छात्राओं पे जो हो रहा है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जिस तरह से घुस गए, लड़कियों के मार मार के लाइब्रेरी में, जेएनयू में जो हुआ, ये क्या तमाशा, आखिर कभी तो कुछ होगा। और वही कभी तो कुछ होगा घड़ी में हम आए हैं कि आज उनके इस सारे रूप देखकर एनआरसी हो, सीएए हो, एनपीआर पॉपुलेशन रजिस्टर हो, इन सारों को देख के एक के बाद एक जो कहे जा रहे हैं और किए जा रहे हैं, उसमें हमें वही बशीर का वो शेर याद आता है कि दिन एक सितम एक सितम रात करो हो, वो दोस्त हो दुश्मन को भी तुम मात करो हो, दामन पे कोई छींट ना खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो हो। बहुत हो गया खामोश, अब नहीं चलेगा, बर्दाश्त के बाहर हो रहा।